बारी है जानकारी की तो आज की पहली जानकारी है श्री विधि से धान की खेती व यंत्रों के प्रयोग के बारे में। फीचर के माध्यम से आपको जानकारी दिलवाएँगे तो आइए देखते हैं।
प्रति इकाई क्षेत्र से कम से कम लागत में धान का अधिकतम उत्पादन करने के लिए 1980 के दशक में मेडागास्कर के वैज्ञानिक द्वारा एक नई तकनीक विकसित की गई। इससे धान सघनीकरण पद्धति या एसआरआई विधि अथवा श्री विधि के नाम से जाना जाता है। इस विधि से धान की खेती करने पर कम बीजों की आवश्यकता होती है। इससे उत्पादन एवं उत्पादकता में वृद्धि होती है और मिट्टी की उर्वरा शक्ति भी बढ़ती है।
एसआरआई विधि या इसको हिंदी में श्री विधि भी बोलते हैं। ये धान उत्पादन की ऐसी तकनीक है जिसमें बहुत कम लागत में और बहुत ज़्यादा पैदावार किसान भाई ले सकते हैं, है ना। जैसे अभी तक जो आप परंपरागत ढंग से जो आप खेती कर रहे थे, यानी रोपा विधि से कर रहे थे, या फिर आप टाण ज़मीन में डायरेक्ट सीडेड पैडी लगाते थे, मतलब छिटवा धान जिसको बोलते हैं, तो छिटवा धान हो गया या जो जो रोपा वाला जो धान हो गया, उसमें जो लागत आती है उससे बहुत कम लागत में एसआरआई विधि में किसान खेती कर सकते हैं और इनकी पैदावार जो है हमको लगता है कि रोपा से कम से कम दुगनी मिलनी चाहिए।
सामान्य तौर पर पारंपरिक ढंग से धान की खेती करने पर 20 से 25 दिनों का बिचड़ा प्रयोग किया जा सकता है। श्री विधि से धान की रोपाई के लिए बिचड़े 10 से 12 दिन में तैयार हो जाते हैं। इस पद्धति से धान की खेती करने पर कल्ले ज़्यादा निकलते हैं और उत्पादन अधिक होता है। एक हेक्टेयर भूमि में बुआई के लिए 100 वर्ग मीटर क्षेत्र में कृषि वैज्ञानिकों द्वारा दिए गए सुझावों के अनुसार बिचड़ा तैयार कर लें।
श्री विधि का कुछ सिद्धांत है, है ना। मैं आपको संक्षेप में वो सिद्धांत बताना चाहता हूँ किसान भाइयों के लिए, ताकि हमारे किसान भाई अच्छी तरह से समझ लें कि श्री विधि है क्या। इसका पहला सिद्धांत है कि बिचड़े की आयु, जो रोपा के लिए बिचड़ा लगाते हैं, उसकी आयु चौदह दिन से ज़्यादा ना हो। बात समझिए, पहला सिद्धांत, यानी जो बिचड़ा आप तैयार करेंगे उसकी आयु चौदह दिन से बिल्कुल ज़्यादा ना हो।
श्री विधि से धान की खेती करने के लिए रोपाई का तरीका और पौधों से पौधों की दूरी एवं कतार से कतार की दूरी का ध्यान रखना अत्यंत आवश्यक है। श्री विधि से धान की खेती करने पर चूँकि बिछड़े की उम्र कम होती है, जिससे ये काफी नाजुक होते हैं, इसलिए बिछड़े को नर्सरी से उखाड़ने एवं रोपाई में सावधानी बरतना चाहिए। साथ ही मार्कर की सहायता से कतार से कतार एवं पौधे से पौधे की दूरी सुनिश्चित कर ली। पौधा एवं कतार की सही दूरी होने पर कोनोवीडर आसानी से चलाया जा सकता है।
इसमें जो बिचड़ा आप लगाते हैं वो सिर्फ एक ही बिचड़ा एक जगह पे लगाएंगे आप, है ना। रोपा में किसान भाई हमारे क्या करते हैं कि दो तीन बिचड़ा जो हाथ से उठाते हैं, दो तीन बिचड़ा हाथ में आता है उसको रोप देते हैं। लेकिन श्री विधि में क्या है कि ये गलती नहीं करना है। श्री श्री विधि में एक बिचड़ा एक ही जगह पे लगाएंगे और जो बिचड़ा लगाएंगे वो बिचड़े से बिचड़े की दूरी जो होगी वो 25 सेंटीमीटर होगी। तो 25 सेंटीमीटर, तो इसको कैसे लगेंगे करेंगे किसान भाई? क्या करेंगे, 25 सेंटीमीटर का कोई लकड़ी का टुकड़ा काट लेंगे और उसी से नाप नाप करके ये लगाते जाएंगे। तो क्या होगा, पौधों से पौधों के बीच की दूरी 25 सेंटीमीटर बन जाएगी और लाइन, जो लाइन बनेगा वो लाइन 25 से 25, वो भी 25 सेंटीमीटर पे होगा, है ना। यानी अगल अगल बगल की भी जो लाइन है वो भी 25 सेंटीमीटर दूरी पर और पौधों से पौधों के बीच की लाइन है वो भी 25 सेंटीमीटर।
श्री विधि से धान की खेती करने से समुचित जल प्रबंधन सबसे मुख्य प्रक्रिया होती है। इस विधि की खास विशेषता यह है कि खेतों में लगातार पानी रखने की जरूरत नहीं पड़ती है। बार-बार कुछ अंतराल पर खेतों में पानी डालना एवं खेतों को सूखा रखना पड़ता है ताकि मिट्टी में वायु संचार होता रहे।
इसमें खेत में पानी जमने नहीं देते हैं। रोपा में क्या करते थे, रोपा में खेत में पानी जमा करके कादा करके तब उसमें रोपते थे हम लोग। लेकिन इसमें वैसा नहीं करते हैं। इसमें हम लोग आ, खेत में पानी जमने नहीं देते हैं और खेत को हर पंद्रह दिन के अंतराल के बाद सुखाते हैं, मतलब छोड़ देते हैं सूखने के लिए, और फिर जब पूरे तरह से पानी सूख जाता है तब उसमें फिर पानी की व्यवस्था करते हैं ताकि फिर से गीला हो जाए। बात समझ गए? यानी एक बार सुखाना है, एक बार छोड़ना है।
इस विधि से खेतों में खरपतवार नियंत्रण के लिए कोनोवीडर का प्रयोग किया जाता है। इसके प्रयोग से खरपतवार तो नष्ट होते ही हैं, जड़ों को पर्याप्त हवा मिलती है, जिससे जड़ में वायवीय जीवाणुओं को पनपने में सहायता मिलती है।
कि इसमें कोनोवीडर का हम प्रयोग करेंगे। अब आप पूछेंगे कोनोवीडर क्या है? कोनोवीडर एक बहुत ही सस्ता कृषि यंत्र है जो कि मुश्किल से 1800 या दो दो हज़ार रुपये में ये उपलब्ध है। कोनोवीडर कम का प्रयोग कम से कम खेत में तीन से चार बार करना है फूल आने से पहले, है ना। ये ध्यान रखें किसान भाई कि फूल आने के बाद कोनोवीडर का प्रयोग बंद नहीं करेंगे, क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो क्या होगा, किसान भाई के चलने से उनके बदन के हिस्से से पौधे टकराएंगे ना, तो उससे क्या होगा कि सारे फूल वहीं पर झड़ जाएंगे और किसान भाई को पैदावार में काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए चौथा सिद्धांत यह है कि कम से कम तीन बार यानी पंद्रह दिन अंतराल के बाद फूल आने से पहले तीन से चार बार कोनोवीडर का प्रयोग करें।
श्री विधि से धान की खेती करने पर खाद एवं बीज की बचत होती है, साथ ही अगली फसल के लिए खेत की तैयारी में सुविधा होती है।
है दूसरी जानकारी की तो दूसरी जानकारी है बरसात के मौसम में पशुओं में होने वाली बीमारियाँ और बचाव के बारे में। इसे भी हम देखेंगे फीचर के माध्यम से, लेंगे जानकारी।
बरसात का मौसम पशुपालकों के लिए बेहद महत्वपूर्ण होता है। इस मौसम में पशु विभिन्न रोगों के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होते हैं, जिसके कारण पाचन संबंधी बीमारियाँ एवं अन्य परजीवी तथा बाह्य परजीवी का प्रकोप बढ़ जाता है। पशुओं को बीमारियों से बचाने के लिए आहार और आवास पर विशेष ध्यान देने के अलावा दूध दोहन प्रबंधन तथा टीकाकरण पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है।
बरसात के मौसम को बीमारियों का मौसम भी कहा जाता है और ज़रा सी अगर सावधानी अगर नहीं देते हैं, जो भी पशुपालक हैं, अगर बरसात के मौसम में अपने पशुओं को रख रखाव में अगर सावधानी नहीं बरतते हैं तो तुरंत आपके पशु बीमार हो जाते हैं। खास करके छोटे बच्चे, जैसे बकरियों के बच्चे हैं या गाय के बच्चे हैं या सूकर के बच्चे हैं, उसमें बीमारियाँ होने की संभावना अधिक होती है। तो इसमें अगर रख रखाव की बात करते हैं कि बरसात के मौसम में, तो दो तीन चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, उसको ध्यान देने की बात है। पहला चीज़ जो है कि आवास व्यवस्था, दूसरा चीज़ है कि खान पान की व्यवस्था, तीसरा चीज़ है कि बीमारियों से बचाव के लिए टीकाकरण।
बरसात के मौसम में आहार में अचानक परिवर्तन के कारण अपच, अफरा और दस्त की संभावना बहुत बढ़ जाती है। अचानक भरपेट हरा चारा मिलने के कारण कई तरह के लार्वा एवं सूक्ष्म जीव पेट में आ जाते हैं, जो पशुओं के पाचन तंत्र को प्रभावित करते हैं। इससे बचाव के लिए उन्हें हरे चारे के साथ सूखा चारा भी दें। पशुओं को बरसात में सुपाच्य संतुलित आहार दें, जिसमें 60% हरा और 40% सूखा चारा दें। इसके अलावा उन्हें दाना मिश्रण भी दें। पशुओं को भोजन में प्रतिदिन 30 से 40 ग्राम सादा नमक और 25 से 35 ग्राम खनिज लवण दें। दूषित या फफूंदी युक्त भोजन पशुओं को न दें।
तो सबसे पहले हम खान पान की बात करते हैं कि इस समय विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आवास बरसात के मौसम में खाना अगर ख़राब हो जाता है, जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे बहुत सारे किसान जो हैं गाय पालन करते हैं या बकरी पालन करते हैं या सूकर पालन करते हैं या मुर्गी पालन करते हैं, तो वो दाने को अपने स्टोर करके रखते हैं। तो बरसात के मौसम में जब वातावरण आर्द्र आर्द्र वातावरण हो जाता है, या जहाँ आपने स्टोर किया वहाँ पानी का रिसाव है, तो वहाँ पे जो अनाज है उसमें देखा जाता है फंगस होने की संभावना बढ़ जाती है। और ख़ास करके जो दाने का मिश्रण होता है उसमें बादाम की खल्ली या सरसों की खल्ली भी होती है, और उसमें जो है कि ये जो फंगस होने का जो संभावना है उसमें ज़्यादा होता है। तो हमारे किसान भाई से ये कहना है कि जो भी आप दाना मिश्रण देते हैं अपने पशु को, वो बिल्कुल फ्रेश देना चाहिए। आप पुराना या फिर देखने, देखा जाता है कि जब बरसात का पानी या नमी अगर दाने में आ जाता है तो वो ढेला ढेला हो जाता है, बिल्कुल गोल गोल जैसा हो जाता है, हार्ड हो जाता है वो। उस तरह का दाना को आप पशुओं को खिलाने के लिए नहीं दें, क्योंकि वो फंगस के कारण होता है और फंगस और आवास में ये आहार में देखा जाता है कभी-कभी आपको काले रंग का या उजले रंग का फंगस हो जाता है, तो वैसे दाने को बिल्कुल हटा दें और फ्रेश दाना अपने पशु को दें। खांसी का आप देखा जाता है कि बहुत सारे हमारे किसान भाई जो सूकर पालन से जुड़े हैं, तो सूकर पालन में होटलों की जूठन सामग्री देते हैं या दाना मिश्रण देते हैं, तो उस समय भी ध्यान देना चाहिए कि होटलों की अगर जूठन सामग्री देते हैं तो एक या दो दिन का पुराना अगर नहीं दें, आप फ्रेश ला करके आप खिलाने के लिए उसका उपयोग करें। तो इस तरह से दाने का आहार का विशेष रूप से ध्यान देना है और इससे आहार का अगर ध्यान अच्छी तरह से देते हैं तो इसमें जो बरसात से होने वाली जो कमी होती है, बरसात से होने वाली जो समस्याएँ होती है, उससे आप बच सकते हैं।
पानी की शुद्धता पशुओं के स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है, इसलिए पशुओं को स्वच्छ जल पिलाएँ। चराते वक्त किसी गड्ढे या गंदे स्रोत से पशु पानी न पिए, उसका समुचित ध्यान रखें। खाना देने वाले नाद की नियमित सफाई करें।
बरसात के मौसम में पानी हमेशा जब पड़ते रहता है तो खाने के लिए या पानी पीने के लिए जो बर्तन होते हैं पशुओं में, उसमें भी फंगस या फिर वो काई जैसा लग जाता है। तो वैसे बर्तन में अगर पानी हम लोग पिलाते हैं पशुओं को तो उसमें दस्त होने की संभावना या बीमार होने की संभावना अधिक होती
पशुओं के स्वास्थ्य एवं दुग्ध उत्पादन पर उनके आवास का सीधा प्रभाव पड़ता है, इसलिए बरसात के पहले आवश्यकता अनुसार पशु आवास ठीक करवा लें। आवास के इर्द गिर्द बरसात का पानी इकट्ठा न हो, फर्श समतल और सूखा हो, इसका ध्यान रखें। कीचड़ में रहने पर पशुओं के खुरों में संक्रमण हो सकता है, इसलिए उन्हें सूखी जगह पर बांधें। पशु आवास की नियमित साफ सफाई करें ताकि मच्छर और मक्खी से उन्हें बचाया जा सके।
है। पहला चीज़ जो है कि आवास व्यवस्था, दूसरा चीज़ है कि खान पान की व्यवस्था, तीसरा चीज़ है कि बीमारियों से बचाव के लिए टीकाकरण। तो ये तीन बहुत ही प्रमुख चीज़ है जिसको बरसात के मौसम में ध्यान देना चाहिए। तो पहले एक एक करके हम लोग बात करते हैं कि यदि आवास व्यवस्था की यदि बात करते हैं तो पशु, जो भी पशु हैं, चाहे बकरियां हैं या सूकर हैं या गाय जो है, वो उसमें देखा जाता है कि ये सूखा आवास पसंद करते हैं। और जैसे कि आवास अगर गीला होता है और बरसात के मौसम में देखा जाता है कि जब गर्मी में और बारिश जब होती है तो ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है। ह्यूमिडिटी बढ़ने से गर्मी का प्रकोप बढ़ जाता है और जो पशु हैं वो ज़्यादा स्ट्रेस फील करते हैं, उनको अच्छा नहीं लगता है, ह्यूमिडिटी और आर्द्रता और जो गर्मी वातावरण तापमान अधिक होता है। तो इसके लिए इस समय देखा जाता है कि जो आवास है उसमें हवादार होना चाहिए जो आवास है, और आवास सूखा होना चाहिए। बकरियों में भी खास करके देखा जाता है, जैसी बकरियां को अगर आवास अगर साफ़ सुथरा नहीं है, अगर बारिश हो गई तो उसमें अगर बकरियां अगर भींग जाती है तो तुरंत निमोनिया होने की संभावना होती है और निमोनिया से बकरियों की मृत्यु हो जाती है। उसी तरह से छोटे छौने में विशेष रूप से ध्यान देना है, जैसे कि बकरी के जो बच्चे हो गए, मेमना जो हो गए, या फिर सूकरों के बच्चे हो गए, या फिर गाय के बच्चे हो गए, उस समय इस समय निमोनिया होने की संभावना अधिक होती है। तो इसमें आवास व्यवस्था, खास करके जो भी आवास है जो हमारे पशुओं का, उसमें कहीं से लीकेज नहीं होना चाहिए या झटास से अंदर भींगने की भीगना नहीं चाहिए, तो इन सब का विशेष रूप से ध्यान दें। साथ ही साथ हवादार होना चाहिए, खिड़की दरवाजे अच्छी होनी चाहिए और जब बरसात के मौसम में जब धूप आता है तो आप कोशिश करें कि अपने पशुओं को थोड़ी देर धूप में रखें और आवास को भी जो है कि बिल्कुल साफ़ सुथरा और सैनिटाइज करके रखें, क्योंकि बरसात के मौसम में जैसे ही आवास गीला होता है तो उसमें जीवाणु का प्रकोप या जो कृमि का प्रकोप अधिक होता है, जिससे हमारे जो पशु हैं वो प्रभावित होते हैं।
बरसात के मौसम में गला घोटू, लंगड़ा, बुखार, खुरपक्का, मुंहपक्का जैसे रोगों का संक्रमण अत्यधिक होता है। इनसे बचाव के लिए बरसात पूर्व ही टीकाकरण करवा लें। संक्रमित पशुओं को अन्य पशुओं से दूर रखें। कृमि के नियंत्रण के लिए पशु चिकित्सक की सलाह से अल्बेंडाजोल की उचित मात्रा पशुओं को दें। दुधारू पशुओं को थनैला बीमारी से बचाने के लिए साफ सफाई पर विशेष ध्यान दें। दूध दुहने के तुरंत बाद पशु को फर्श पर बैठने न दें। थन को गर्म पानी से साफ करें।
तो सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है जीवाणु विषाणु जनित रोग, इसका टीकाकरण करके हमारे किसान भाई इससे बचाव कर सकते हैं। तो जीवाणु विषाणु जनित रोग जैसे कि होता है, जैसे गाय की बात करते हैं तो इस समय बरसात के मौसम में एच एस, बी क्यू और एफ एम डी, ये तीन बीमारियां होने की संभावना बहुत होती है। एच एस जो गला घोंटू कहते हैं, एफ एम डी खुरहा कहते हैं और बी क्यू लंगड़ी बुखार कहते हैं। बरसात के मौसम में एच एस की संभावना बहुत अधिक होती है। एच एस बकरियों में भी हो सकता है। इसमें जानवरों को सांस लेने में परेशानी होती है और घड़घड़ाहट की आवाज़ आती है और सही समय पर इलाज नहीं करने से पशु मर जाते हैं। तो H S, B Q, F M D गाय में इसका टीकाकरण अवश्य करा कर रखें। अगर आपने अभी भी नहीं कराया तो इस तीनों टीका, एक ही टीका से भी तीनों जो बीमारी है उसका टीकाकरण हो सकता है। उसके साथ ही साथ बकरियां की यदि बात करते हैं तो बकरियों में पी पी आर और इंटेरोटॉक्सीमिया, ये दो जो बीमारी है इसका आप अवश्य टीकाकरण, इंटेरोटॉक्सीमिया और पीपीआर। पीपीआर तो हमारे किसान भाई जानते होंगे कि पीपीआर बीमारी जो होती है उसमें दस्त होता है, बुखार होता है और बकरियां अचानक मरती है, तेज़ी से ये बीमारी फैलता भी है। उसके साथ इंटेरोटॉक्सीमिया बीमारी जो होती है, देखा जाता है कि जब बकरियां चरने के लिए जाती है, स्वस्थ बकरियां जब घास ज़्यादा खा लेती है, नए नए घास ज़्यादा आते हैं, तो उस समय बीमारियां होने की संभावना अधिक होती है। तो इसका आप टीकाकरण करें। उसी तरह से सूकरों में स्वाइन फीवर और एफएमडी, ये दो बीमारी का टीकाकरण करें। तो इस तरह से टीकाकरण करके इसका बचाव कर सकते हैं। साथ ही साथ बरसात के मौसम में दस्त का जो समस्या होता है तो उसके लिए डॉक्टर की सलाह लेकर के एंटीबायोटिक या दस्त रोधक दवा दे करके इसका बचाव कर सकते हैं।
आहार, आवास और टीकाकरण के अलावे पशुओं को तेज बरसात से बचाएँ, अन्यथा जुकाम या निमोनिया हो सकता है। यदि सही समय पर पशुओं के लिए बहुआयामी प्रबंधन कर लिया जाए तो बीमारियाँ कम होंगी, खर्च कम होगा और पशुपालक की परेशानियाँ भी कम होंगी।
अब बारी है आपके कागज़ और कलम उठाने की, ताकि आप अपने सुझाव और समस्या हम तक लिखकर भेज सके। फटाफट हमारा पता नोट कीजिए। हमारा पता है कार्यक्रम कृषि दर्शन द्वारा केंद्र निदेशक कृषि प्रकोष्ठ, दूरदर्शन केंद्र, रातू रोड, रांची, पिन संख्या आठ तीन चार शून्य शून्य एक। तो हमें रहेगा आपके ख़तों का बेसब्री से इंतज़ार, लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, आप हमसे फेसबुक और ट्विटर पर भी संपर्क कर सकते हैं। तो अब हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। जोहार।